दोस्तों, box office पर इन दिनों dunki movie और salaar movie के बीच कांटे की टक्कर नजर आ रही है। दोनों ही फिल्में अब तक अच्छा कारोबार करने में कामयाब रही हैं। शाहरुख खान की फिल्म लोगों की फैमिली को काफी पसंद आ रही है। वहीं युवा दर्शक सालार को देखने के लिए सिनेमाघरों में पहुंच रहे हैं। इनके अलावा Aquaman and the last kingdom को भी भारतीय बाजार में उतारा गया है, लेकिन फिल्म की कमाई में अब तक कोई खास करिश्मा नहीं दिखाया गया। आइए जानते हैं कि बुधवार को किस फिल्म ने कैसा प्रदर्शन किया और कमाई के मामले में अभी कौन सी फिल्म टॉप पर चल रही है। इससे पहले अगर आप शाहरुख खान को या फिर प्रभास को एक बेहतरीन अभिनेता मानते हैं तो इस वीडियो को दिल से लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं dunki movie के बारे में। निर्देशक राजकुमार हिरानी की फिल्म डंकी लोगों पर अपना जादू चलाने में सफल रही। 21 दिसंबर को रिलीज हुई इस फिल्म का box office पर अब तक का प्रदर्शन काफी अच्छा रहा। शाहरुख खान और तापसी पन्नू जैसी कलाकारों से सजी फिल्म डंकी ने अपनी रिलीज का पहला सप्ताह पूरा कर लिया है। इस पहले वीक में डंकी को ऑडियंस की तरफ से मिला जुला रिस्पॉन्स मिला है। इसके चलते फिल्म की कमाई भी काफी औसतन रही। अब dunki movie के सातवें दिन के box office collection भी सामने आ गए हैं। भारत में dunki movie को लेकर फैंस के बीच काफी क्रेज देखा गया। रिलीज के शुरुआती दिनों के बाद शाहरुख खान की डंकी का box office collection दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है। इतना ही नहीं, रिलीज के सातवें दिन भी डंकी की कमाई में गिरावट देखने को मिली। अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक बुधवार को शाहरुख खान की मूवी डंकी ने करीब 9 करोड़ पिचहत्तर लाख रुपए का कारोबार किया है। यानी कि रिलीज के एक हफ्ते बाद ही फिल्म की कमाई सिंगल डिजिट में शुरू हो गई है, जिससे ये अनुमान आसानी से लगाया जा सकता है कि डंकी का खुमार अब फैंस के बीच काफी कम हो गया है। साफ तौर पर कहा जा सकता है कि दूसरे सप्ताह में डंकी को एक प्रभावशाली फिल्म बनने के लिए कमाई के स्तर आगे बढ़ाने पड़ेंगे। अगर बात करें dunki movie के अब तक के कलेक्शन के बारे में तो dunki movie ने अपने पहले दिन 29 करोड़ 20 लाख रुपए, दूसरे दिन 20 करोड़ 12 लाख रुपए, तीसरे दिन 25 करोड़ 61 लाख रुपए, चौथे दिन 30 करोड़ 70 लाख रुपए, पांचवें दिन 24 करोड़ 32 लाख रुपए, छठे दिन 11 करोड़ 56 लाख रुपए, वहीं सातवें दिन 9 करोड़ 75 लाख रुपए का कारोबार किया है। इस तरह dunki movie का कुल कारोबार एक सौ इक्यावन करोड़ 26 लाख रुपए हो चुका है। बीती 21 दिसंबर को डायरेक्टर राजकुमार हिरानी के निर्देशन में बनी डंकी सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी। एक सप्ताह में डंकी का box office collection total एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए हो गया है। अब बड़ा सवाल यह है कि क्या ये मूवी दूसरे वीकेंड में 200 करोड़ रुपए के box office collection के पार पहुंच पाती है या नहीं। अगर ऐसा होता है तो पठान और जवान के बाद डंकी इस साल 200 करोड़ का कलेक्शन करने वाली तीसरी मूवी बन जाएगी। हालांकि कमाई के मौजूदा हालातों को देखते हुए ऐसा होना बड़ा मुश्किल लग रहा है। वहीं दोस्तों, अब बात करते हैं salaar movie के बारे में। प्रशांत नील और सुपरस्टार प्रभास की फिल्म सालार भी अच्छी ओपनिंग लेने में सफल रही थी। फिल्म ने अब तक कमाई के कई रिकॉर्ड्स अपने नाम किए हैं। बाहुबली के बाद से रिलीज हुई प्रभास की जो फिल्में उनके लिए अब तक कुछ नहीं कर पाई, वो सालार ने कर दिखाया। सालार सातवें दिन की कमाई के मामले में रुकने का नाम नहीं ले रही। box office पर प्रभास का जलवा कुछ ऐसा रंग ला रहा है कि रोजाना नोटों की बरसातें हो रही है।
जिसे देखते हुए लगता है कि यही रफ्तार कायम रही तो ये फ़िल्म जल्द ही 500 करोड़ के क्लब का हिस्सा बन जाएगी। आपको बताते हैं कि रिलीज़ के सातवें दिन इस फ़िल्म ने कुल कितने करोड़ का कलेक्शन किया। सालार फ़िल्म लगातार फिल्मी बॉक्स ऑफ़िस पर बदलाव काट रही है, जिसे दर्शकों का भी भरपूर प्यार मिलता जा रहा है। हालाँकि पहले वीकेंड के गुजरने के बाद सालार की कमाई कुछ कम हुई है, लेकिन थमी नहीं है। कमाई का दौर इस कदर तेज़ी से आगे बढ़ रहा है कि सातवें दिन भी फ़िल्म ने बीस करोड़ रुपए की कमाई की है, जिसके आगे भी जारी रहने की उम्मीद है। फ़िल्म ने पहले ही दिन नब्बे करोड़ से ज़्यादा की ओपनिंग लेकर जोरदार शुरुआत की थी, जिसका खुमार अब तक लोगों के सिर पर नहीं उतरा है। उम्मीद ये भी जताई जा रही है कि अगला वीकेंड भी सालार के नाम ही रहने वाला है। सालार की कमाई की रफ्तार को देखते हुए ये अनुमान लगाया जा रहा है कि ये फ़िल्म जल्द ही 500 करोड़ के क्लब का हिस्सा बनेगी। अब तक की मिली हुई रिपोर्ट के मुताबिक फ़िल्म अगला सोमवार आने से पहले 500 करोड़ के क्लब का हिस्सा बन सकती है। फ़िल्म ने सिर्फ़ तीन दिनों के भीतर ही वर्ल्ड वाइड 400 करोड़ रुपए से ज़्यादा की कमाई कर डाली है। घरेलू बॉक्स ऑफ़िस पर भी कमाई के नए रिकॉर्ड बेहद आसानी से कायम कर सकती है। अगर बात करें salaar movie के अब तक के टोटल कलेक्शन के बारे में तो salaar movie का इंडिया नेट कलेक्शन दो सौ अट्ठानवे करोड़ अट्ठासी लाख रुपए, इंडिया ग्रोस कलेक्शन 330 करोड़ नब्बे लाख रुपए, वहीं salaar movie का वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 428 करोड़ नब्बे लाख रुपए हो चुका है। वहीं बात करें रणबीर कपूर की मूवी एनिमल के बारे में तो एक दिसंबर को रिलीज़ हुई एनिमल बॉक्स ऑफ़िस पर बम्पर कमाई करने में सफल रही है। हालाँकि वक्त के साथ अब इसकी रफ्तार सुस्त पड़ चुकी है। बुधवार को फ़िल्म ने पिचानवे करोड़ रुपए का कलेक्शन किया। अब फ़िल्म की कुल कमाई 540 करोड़ 4 लाख रुपए हो चुकी है। वहीं बात करें Aquaman and the Lost Kingdom movie की तो Aquaman and the Lost Kingdom Bharat में अच्छा प्रदर्शन नहीं कर सकी। डंकी और सालार से सीधी टक्कर होने का खामियाजा इस फ़िल्म को भुगतना पड़ा है। बुधवार के दिन फ़िल्म ने पिचानवे करोड़ रुपए का कारोबार किया। यह फ़िल्म अब तक महज चौदह करोड़ अड़तीस लाख रुपए ही बटोर पाई है। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं किसी नए अपडेट के साथ।